Bitcoin ईटीएफ अप्रूव होने के बाद अब हो सकता है कि हमें XRP कॉइन का भी ईटीएफ बहुत जल्दी देखने को मिले। और इसकी अपडेट मैंने लास्ट टाइम भी आपको अपने Telegram चैनल पर दी थी कि सोलाना कॉइन और XRP कॉइन, इन दोनों कॉइन के हमें बहुत जल्दी ईटीएफ देखने को मिल सकते हैं। और अब ऐसी बहुत सारी न्यूज निकल कर आ रही है सामने, जिससे ये लगता है कि XRP कॉइन के अंदर हमें बहुत जल्दी बहुत अच्छी रैली देखने को मिल सकती है, क्योंकि XRP कॉइन के ईटीएफ अप्रैल 2024 में अप्रूव हो सकते हैं, ऐसी न्यूज है मार्केट में। तो हम यहाँ पर सारी न्यूज को कवर करने वाले हैं और XRP कॉइन की प्राइस प्रेडिक्शन करने वाले हैं कि XRP कॉइन का फ्यूचर क्या रहने वाला है, XRP कॉइन किस लेवल तक जा सकता है, कितने एक्स का हमें रिटर्न दे सकता है, कब तक हमें इसे होल्ड करना चाहिए और जिन लोगों ने अभी तक XRP कॉइन में इन्वेस्टमेंट नहीं की है उन लोगों को कब इसमें अपनी अमाउंट इन्वेस्ट करनी चाहिए। तो सब कुछ आज की इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं, तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम कवर करते हैं कुछ न्यूज़ को जो XRP कॉइन से रिलेटेड है। XRP कॉइन के ईटीएफ हमें अप्रैल 2024 में देखने को मिल सकते हैं और इसमें दो बड़ी कंपनी के नाम शामिल है, ब्लैक रॉक और ग्रे स्केल। इन दोनों के प्लान भी रिवील हो चुके हैं। जो सबसे बड़ी कंपनी थी वो थी ब्लैक रॉक। वो चाहती थी कि Bitcoin ईटीएफ जल्दी से जल्दी अप्रूव हो जाए और अब उसी कंपनी की नज़र है XRP कॉइन के ईटीएफ के ऊपर। कि XRP कॉइन के ईटीएफ के लिए ब्लैक रॉक के जो सीईओ हैं उनसे सवाल किया गया था कि क्या अब आप चाहते हो कि XRP कॉइन के ईटीएफ हमें देखने को मिले, तो उन्होंने डायरेक्टली ना तो नहीं कहा, लेकिन हाँ ये कहा कि अभी मैंने इसके बारे में कुछ सोचा नहीं है। अब देखते हैं कि अप्रैल में ये ईटीएफ अप्रूव होते हैं या नहीं, क्योंकि आप लोगों को याद होगा कुछ टाइम पहले XRP कॉइन के ऊपर एक केस चल रहा था। जब वो केस इन्होंने जीता था तब हमें XRP कॉइन के अंदर कितनी अच्छी रैली देखने को मिली थी। 24 घंटे के अंदर हमें 100% की गेनिंग XRP कॉइन ने दी थी। तो फिर से यहाँ पर हमें वही रैली देखने को मिल सकती है इसके ईटीएफ के बाद। अगर अब हम सेकंड अपडेट की बात करें तो फेड नाउ के साथ ripple कॉइन ने जो है पार्टनरशिप की है पेमेंट सिस्टम के लिए। अब फेड नाउ क्या है, अगर आप लोग इसके बारे में नहीं जानते हो तो मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि हम पेमेंट के लिए आज के टाइम पे इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं यूपीआई को, सेम यहाँ पर फेड नाउ को यूज़ किया जाता है यूएस में पेमेंट सिस्टम की, तो इसी के साथ इंटीग्रेशन किया है ripple ने। फिर अगर सेकंड अपडेट की बात करें तो सेकंड अपडेट आप यहाँ पर देख सकते हो कि every bank in Japan will use Ripple यानी कि XRP, यानी कि अब हमें जापान के अंदर जितने भी बैंक है 2025 में उन सभी बैंकों को इसकी टेक्नोलॉजी को यूज़ करना पड़ेगा XRP कॉइन की, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट निकल कर आया है। तो ये भी एक बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है XRP कॉइन के लिए और इसकी प्राइस में हमें बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। अगर 2025 में ये चीज़ हो जाती है और 2025 तक जो हमारा बुल रन चलेगा उस वक्त हमें XRP कॉइन के अंदर काफ़ी बड़ा पंप देखने को मिल सकता है। अब हम बात करें सेकंड अपडेट की तो वो भी पेमेंट से रिलेटेड ही है। फिंस्ट्रा के साथ ripple ने एक और पार्टनरशिप की है पेमेंट को लेकर, जैसा कि आप यहाँ पर रीड कर सकते हो मैनेज क्रॉस बॉर्डर पेमेंट। और आप यहाँ पर इस चार्ट में ये भी रीड कर सकते हो कि ये किस तरीके से वर्क करता है। इन्होंने प्रॉपर चार्ट बनाकर यहाँ पर हम लोगों को समझाने की कोशिश की है कि इनका जो पेमेंट सिस्टम है वो किस तरीके से वर्क करता है और इसके बेनिफिट्स क्या है वो भी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। वो इन्होंने यहाँ पर बताए हैं कि इसके बेनिफिट क्या है। जैसे कि हम लोगों को पता है अगर हम ब्लॉकचेन के थ्रू कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, एक तो उसकी जो कॉस्ट होती है, जो चार्जेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं और फिर जो ट्रांजैक्शन स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है और मल्टीपल ट्रांजैक्शन यहाँ पर कुछ ही सेकंड में हो जाती है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है ब्लॉकचेन के थ्रू पेमेंट करने के लिए। जैसे कि हम crypto currency में जो भी पेमेंट करते हैं उससे पेमेंट हम लोगों के लिए कितना ज़्यादा आसान हो गया है। यूपीआई से भी ज़्यादा आसान लगता है crypto के थ्रू पेमेंट करने में, क्योंकि कॉस्ट भी कम आती है। एक जगह से हम दूसरी जगह कोई भी अपना पैसा आसानी के साथ भेज सकते हैं crypto currency के थ्रू, एक मुल्क से दूसरे मुल्क के अंदर भी। जैसे कि मैं इंडिया में बैठा हूँ, अगर मैं चाहता हूँ दुबई में किसी को पेमेंट करूँ तो मैं डायरेक्टली पेमेंट तो नहीं कर पाऊँगा, लेकिन हाँ अगर वो crypto को यूज़ करता है और crypto currency के अंदर ट्रेडिंग करता है, थोड़ा बहुत जानता है crypto के बारे में, तो मैं ईजिली crypto के थ्रू उस बंदे को पेमेंट कर सकता हूँ। तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। जिस तरीके से ripple के यूज़ केस बढ़ रहे हैं, उसके इंटीग्रेशन बढ़ रहे हैं और उसका अडॉप्शन बढ़ता जा रहा है, इससे हमें यही सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि 2024-25 ripple कॉइन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। इसकी प्राइस प्रेडिक्शन करने से पहले आप लोगों को ripple के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि ये कैसा प्रोजेक्ट है और किस तरीके से वर्क करता है। मैंने आप लोगों को काफ़ी बार ripple कॉइन के बारे में बताया हुआ भी है कि ripple कॉइन किस तरीके से वर्क करता है और इसका जो यूज़ केस है मेन वो पेमेंट को लेकर ही है। इंडिया में भी काफ़ी बड़े बड़े बैंक हैं जो ripple कॉइन की टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि H D F C bank, Axis bank, I C I C I bank, जो भी प्राइवेट बैंक है वो ripple कॉइन का ही यूज़ करते हैं, क्योंकि ट्रांजैक्शन स्पीड जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है और जो कॉस्ट है वो भी बहुत ही ज़्यादा लो है। तो इसी वजह से इंडिया में भी और वर्ल्ड लेवल पे भी इसको एक्सेप्ट किया जा रहा है और इसके अडॉप्शन बढ़ते जा रहे हैं। I hope कि अब आप अच्छे से समझ चुके होंगे कि ripple कॉइन का फ्यूचर क्या होने वाला है। अब हम बात करते हैं इसकी प्राइस प्रिडिक्शन की। तो ये कॉइन गीको वेबसाइट पे अभी आप यहाँ पर करंट रैंक इसकी चेक कर सकते हो, सिक्स्थ रैंक पे चल रहा है। और अगर हम बात करें इसकी करंट वैल्यू की तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो लगभग हाफ डॉलर अभी चल रही है, dollar zero point five six cent के आसपास है ये। अगर मैं यहाँ पर इसका ऑल टाइम हाई आपको दिखाऊं तो जो इसका ऑल टाइम हाई है कॉइन गीको के हिसाब से लगभग साढ़े तीन डॉलर का इसका ऑल टाइम हाई है और अभी ये अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 84% डाउन चल रहा है। और ये बिल्कुल सही समय है इस कॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का, क्योंकि अभी हमें ये बिल्कुल लो प्राइस पे मिल रहा है और हो सकता है आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमें इसके अंदर करेक्शन भी देखने को मिले। तो इसका जो टेक्निकल सेटअप है कि आपको एंट्री कहाँ पर बनानी है, इसके लिए मैं चार्ट इसका शेयर कर दूंगा अपने Telegram चैनल पर, तो Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लेना ताकि आपसे अपडेट मिस ना हो। और अगर हम बात करें कि इससे प्रॉफिट हमें कहां पर बुक करना है, तो ये आने वाले टाइम में अपने ऑल टाइम हाई को भी टच करेगा और एक और न्यू ऑल टाइम हाई बना सकता है। हो सकता है कि हमें XRP coin की प्राइस इस बुल रन में फाइव डॉलर या फिर टेन डॉलर भी देखने को मिल जाए, और ऐसा पॉसिबल है क्योंकि अभी XRP coin के ऊपर जो केस चल रहा था, जब इसने वो केस जीता था तो 24 घंटे के अंदर हमें कितना बड़ा पंप देखने को मिला था ये हम सभी को पता है।
और अभी उस केस का सिर्फ और सिर्फ इन्होंने एक छोटा सा पार्ट जीता है, अभी जो इन पर पूरा केस चल रहा है, जब ये उस पूरे केस को जीत जाएंगे तो सोचो हमें XRP कॉइन के अंदर कितना अच्छा पंप देखने को मिल सकता है। तो आप लोगों के पास एक मौका है अभी भी XRP कॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का, जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट नहीं की है। अगर आपको मैं अपना सजेशन दूं कि आप लोगों को कितनी इन्वेस्टमेंट इसके अंदर करनी चाहिए, तो मिनिमम आप इसमें फाइव के इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि इसी बुल रन में आपके फाइव के आपको हो सकता है फिफ्टी के बनकर मिले। तो आई होप कि अब आप अच्छे से समझ चुके होंगे कि XRP कॉइन कैसा प्रोजेक्ट है और हम लोगों को ये कितना बेनिफिट दे सकता है इन फ्यूचर। सो गाइस, मैं मिलता हूं फिर आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।